नमस्कार दोस्तों, ssveducation में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा हमने बताया था संडे को आपको एक स्पेशल penny stock आएगा और ये penny stock आपको बहुत दमदार रिटर्न बना के देगा, वेल्थ क्रिएट करके देगा, करोड़पति बना सकता है दोस्तों। लेकिन penny stock आप अपना ओन स्टडी करके सिलेक्ट कीजिए और बाइंग का डिसीजन लीजिए, कितना क्वांटिटी बाय करना है। जैसा कि हमने बताया कम से कम रखना चाहिए अपने पोर्टफोलियो में। तो आज का हमारा पे, penny stock है JSW Ispat special products limited दोस्तों। और ये इसको जो पहला नाम था, जैसा आप जानते होंगे, मोनेट इस्पात एंड एनर्जी लिमिटेड, इसका जॉइंट कंट्रोल एक्वायर किया है जे एस डब्ल्यू ग्रुप ने और साथ ही साथ ए वन इंटरनेशनल। तो ये दोनों मिला के ये प्रमोटर्स है। यहाँ पे J S W J S W group यहाँ पे 23% का स्टेक होल्ड करता है और ए वन इनडायरेक्टली 25% का स्टेक होल्ड करता है। इस कंपनी का जो फोकस है वो शिफ्ट हो रहा है स्पेशल स्टील प्रोडक्ट के ऊपर दोस्तों। और स्पेशल स्टील प्रोडक्ट में अभी स्टील का साइकिल चल रहा है और स्टील का जो साइकिल में इस कंपनी में भी बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिल सकती है और ये बहुत ज़बरदस्त रिटर्न आपको बना के दे सकता है, तो इसको ध्यान में रखिए। तो इसका हम लोग फंडामेंटल एनालिसिस देखेंगे, उसके बाद टेक्निकल एनालिसिस देखेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। और अगर डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ जाके आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं तो इस कंपनी का जो मार्केट कैप है 1812 करोड़ का है। प्रेजेंट प्राइस जो करंट मार्केट प्राइस है ये 38.6 रुपीज़ का है। इसका 52 वीक जो लो है 22.4 का है और 52 वीक हाई है 67.6 रुपीज़ का। स्टॉक का पी है 12.1, बुक वैल्यू है 30.2, return on capital employed 4.34% की है, रिटर्न ऑन इक्विटी 16.4% की है, फेस वैल्यू 10 रुपीज़ की है, डेप्ट टू इक्विटी 2.05 है, रेड सिग्नल है ये। कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन 290 करोड़ का, 291 करोड़ का 5 ईयर्स का, cash flow from operation 3 years का 16.1 करोड़ है। प्रमोटर की प्रेजेंट होल्डिंग जो है 53.2% की है। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स 47 करोड़ के है। पेग रेशियो 0.75 है, यानी कंपनी अंडर वैल्यूड है। एफ आई आईज की होल्डिंग 1.57% की है। एफ आई आईज की होल्डिंग लास्ट क्वार्टर में डिक्रीज हुई है माइनस पॉइंट नाइन फाइव परसेंट एंड डी आईज की होल्डिंग भी 4.48% है, वो भी डिक्रीज हुई है 4.36% की। प्रमोटर की होल्डिंग 0.01% से इंक्रीज हुई है।
तो यहाँ पे जैसा हम सेल्स का बात करेंगे तो आप यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं, कई सालों से कंपनी का रिवेन्यू काफ़ी कम था, लेकिन दिसंबर 20 के बाद देख सकते हैं कितना बढ़िया जूम यहाँ पे आ रहा है सेल्स में कंपनी का। और यहाँ पे कंपनी प्रॉफिट में भी आ रही है, लास्ट क्वार्टर भले ही लॉस में गया है, लेकिन ओवरऑल ये कंपनी का फ्यूचर बहुत अच्छा दिख रहा है। जैसा 1800 करोड़ का मार्केट कैप और ये तो ट्रेलिंग 12 मंथ्स का सेल्स देखेंगे तो 5500 करोड़ का, तो जज नहीं हो रहा है दोस्तों, तो इसका वैल्यू कहीं ऊपर है, इसको आप ध्यान में रखिए। और इसका जो शेयर कैपिटल का बात करेंगे 996 करोड़ का है, रिजर्व कंपनी के पास 423 करोड़ है, रिजर्व भी अभी इंक्रीज हो रहे हैं। और बोरोइंग्स इसका ज़्यादा है 2900 करोड़ का, ये थोड़ा सा कंसर्न है दोस्तों। तो penny stock है, यहाँ पे थोड़ा सा ऐसा सिचुएशन ज़रूर रहेगा। अब हम टेक्निकल चार्ट के ऊपर चलते हैं और टेक्निकल चार्ट में आपको ये दोस्तों देख सकते हैं, लास्ट वीक में यहाँ पे लगभग 27% का राइज आया है और यहाँ पे गैप से इसने ब्रेकआउट दिया है और ब्रेकआउट के बाद ये प्रीवियस हाइज है, ये 67 रुपीज़ का हाई यहाँ पे बना था और वापस से ये कंपनी यहाँ पे इस हाई को तोड़ने के लिए तैयार है। आपको मंथली चार्ट में अगर दिखा दूँ तो मंथली चार्ट में आपको काफ़ी और क्लियरिटी आएगी। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक कप एंड हैंडल पैटर्न बन रहा है, ये, ये हैंडल है और यहाँ से ये ऊपर जाएगा तो इसको ट्रिपल डिजिट में जाने के से कोई नहीं रोक सकता दोस्तों। इस टाइप का यहाँ पे स्ट्रक्चर बना हुआ है, काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर है। यहाँ पे वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा इम्प्रूव हुआ है और डेफिनेटली ये कंपनी आने वाले एक से दो सालों में काफ़ी बढ़िया रिटर्न दे सकती है। इसका रिवेन्यू अच्छा राइज हो रहा है, कंपनी का फोकस जो शिफ्ट हुआ है उससे भी कंपनी का रिवेन्यू राइज होगा। और JSWSteel इसका रॉ मटेरियल का गारंटी लेके रखा है, रॉ मटेरियल सप्लाई JSW कर रहा है, तो काफ़ी सारे एडवांटेजेस इस कंपनी को मिल रहे हैं और इसके चलते यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त वैल्यू स्टॉक में आने वाले समय में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये penny stock आपके सामने मैंने प्रस्तुत किया, इसके बारे में ज़रूर आप भी कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं आपको क्या लग रहा है और ये कहाँ तक जा सकता है। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।